तुम हटो जो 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 बाते कहीं है उन्होंने बेखासे जो योजना न्याए योजना की जो उन्होंने जिक्र की है मैं इसका पूर जोर तरीके से स्वागत करता हूँ और मुझे भी लगता है कि ये पूरी तरीके से इंपलेमेंट किया जा सकता है जुमला पार्टी जो है उसको अपना छोड़ करके सबका जुमला लगता है अगर यही बात जुम्बला होती तो CH, तो राहूल गाज़ीं जी ने वादा किया था। मद्य प्रदेशु के लोगों से, सचेयस गर के लोगों कि किसान का कर्ज माफ करने का काम करी ने। आप जो प्रैसा देने के लिए है लेकिन गरीब के लिए नहीं है तो जो पैसा आप जो उनका माफ कर सकते हो हजारों लाको करोरों में तो यह जो न्याय उजना है कि पांच करोर परिवारों को यानि लगभग पांच गुना किजिए तो पचीज करोर परिवार लोगों को जो सीधर लाब हो नियुत्म आए यानि इस देश में कोई भी ऐसा परिवार नहीं रहेगा जिसकी कमाई बारा हजार से नीचे रहेगी यानि कम से इंकम 12,000 रुपे की रही ही रही है मालिजए कोई काम कर रहा है मजदूरी कर रहा है उसको उसको पूरा मजदूरी नहीं मिल पाता है माली 6,000 कमा रहा है एक परिवार वह करने में वह जो होगी नाय योजना के तहर सबसे गरीप परिवारática waar में उनको जो हई कि तो हम तु इसका इसलिए स्वागत करते हैं क्योंकि विहार के लोगों को ुसे सबसे उप्से पायदा होने कर था करदी डिहार कुस्टे ज़ता लुग्हाएफ सब्सेट गर किसी हिंदोस्तान में खिसी लाज को फाईदा होगा तो वह बीहरuchenफ और जुकन हो इस तरह का सब को अपना अधिकार है अभी चुनाव का सीजन है हर जगा जो है उमिद्वार पहीं संटुस्थ होंगे और हमको नहीं लगता कि आज की दौर में सब लोगों को संटुस्थ किया जा सके लेकिन अगर हाता पाई हुआ है तो रवी शंकर जी के समर्थक द्वारा हुआ है इसने काला जंडा दिखाया होगा तब हाता पाई क्यों करोगे भाई कि आप हाथ उठाने का काम के सके तो बीजेपी तो अरजक्ता की पाटी है यहां तो सिफ जहर भैलाने की बात होती है बिना बात पे आप देखेंगा गुंड़ाई करेंगा आप देखेंगा MP MLA को पीटा है भूल गए जो वीडियो जो वाईरल हुआ अपने ही पाटी के MP M को पीटर है और जिस तरीके से उंक्या जो विशार है गांधी के हत्यार जो रहें उनको मानने वाल लोग है यह लोगता है तो और क्या है लोग सिखेंगे विराज सिंह के बारे में क्या कहेंगे लगतार वो न राज हो रहें बोले कभी लड़ेंगे कभी नहीं लड़ेंगे गया। कि हमारे पार्टी में निन्ने लिया गया कि अगर जो अगर लोग रहेंगे तो कम से कम यह बात आएगी कि जो उमिदार हो जो भी कैंडिडेट हैं माली जे पाटली पुत्रा से तो जो तीन-चार संभावित जो उमिद्वार होंगे माली जे बक्सर का चुनाओ या पाटली पुत्रा कर चुनाओ अगर संभावित उमिद्वार होंगे तीन-चार तो कम से कम उनका आभी जो है नाम रोग दिया जाए और अमेंडमेंट तो कभी भी क्या जा सकता है तो यह हम लोग विचार किया है ताकि उसके जगे पे क्योंकि जो भी माली जे च्छते-शात्वेट फेज में जितनी खॉंचवेंसी आती है तो उसके जितने भी संभावित उमिद्वार हैं उनका कम से कम अभी होल्ड किया गया है और बाद में अमेंडमेंट तो पार्टी के उप पर है माली जे कौन होगा उमिद्वार यह किसी को नही कॉन होगा नहीं होगा जैतों लेटानी के बाद पतेली ओधिकान्ट को लेकर कि यह सब कुछ हो चुकाBar हम लोग सब लोग तयार हैं, कॉंग्रेश का अपना प्रक्रिया है, नाशनल पार्टी है, उनका अपना जो अर्गनाजेशन स्ट्रक्चर जो है, उसके तहद जो होगा, में जाच से देखें, दो फेस तक का तो हम लोगों ने कर दो, अब हम लोगों की कोशिश है, कि बाकी के बचे जितने फेसेज हैं, कोशिश रहेगी कि कौन कहां किसने स्ट्रीटों पर लड़ेगा, अगरे बार में ये भी तक है,